नमस्कार, मैं उज्जवल कुमार UBB NEWS में आपका स्वागत करता हूं। आज हमारे साथ रोहताश बसोया जी, नेशनल कोऑर्डिनेटर है एआईसीसी ओबीसी डिपार्टमेंट के, आइए आज इनसे बात करेंगे। सर स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आ, सर, आपके पार्टी के मुखिया राफेल मुद्दे पर खूब प्रचार कर रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि इससे कांग्रेस पार्टी को कोई फायदा मिलेगा?
देखिए, मैं आपको बताऊं, कांग्रेस पार्टी के लिए राफेल का जो मुद्दा है वो कोई राजनीतिक मुद्दा नहीं है। ये देश की सुरक्षा से जुड़ा हुआ बहुत बड़ा देश हित के लिए उठाया गया मुद्दा है। इसका हम कोई राजनीतिक लाभ नहीं लेना चाहते। राफेल मुद्दे पे मोदी जी कुछ नहीं बोलेंगे, क्योंकि ये आज़ाद भारत के अंदर अब तक का सबसे बड़ा घोटाला है मेरे हिसाब से। 126 विमान की जो खरीद के लिए जो कांग्रेस पार्टी ने प्रक्रिया शुरू की थी कांग्रेस सरकार ने, ये उसको 36 पे लेके आ जाते हैं। साढ़े पाँच सौ करोड़ रुपए का जो प्लेन कांग्रेस के राज में कांग्रेस ने फाइनल किया था, उसको ये साढ़े सोलह सौ करोड़ पे ले गए। मुझे समझ नहीं आता कि इस तरीके का घोटाला, जिस तरीके का डायरेक्ट इन्होंने अनिल अंबानी को जिस तरीके का फ़ायदा दिया है, कांग्रेस ने एचएएल के थ्रू डील की थी, सबको पता है एचएएल के थ्रू हमारी जितनी भी डिफेंस डील हैं वो एचएएल के थ्रू अब तक होती आई हैं आज़ाद भारत के बाद। को रिलायंस जो है उन्होंने कभी भी किसी भी डिफेंस डील में कभी कोई सौदा ही नहीं किया। उस दौरान ये अनिल अंबानी को लेके आ जाते हैं। और अब तो पूरे देश में कांग्रेस पार्टी से बिल्कुल निचले स्तर तक, संसद से लेके निचले स्तर तक कांग्रेस पार्टी राफेल का मुद्दा उठाती है और उठाएगी। ये बहुत बड़ा देश का घोटाला है।
जी, अब बीजेपी के जो मुखिया हैं, हम कह सकते हैं मोदी जी राफेल मुद्दे पर चुप्पी साधे हुए हैं, इस पर हम आपसे आपकी राय जानना चाहेंगे क्या?
देखिए, अगर इसमें बीजेपी सरकार या मोदी सरकार ने कोई गलती नहीं की होती तो आप मोदी जी को जानते हैं वो कितने बड़बोले हैं, कितने बड़े जुमलेबाज हैं, अब तक वो पता नहीं क्या क्या बहुत सी बातें कर चुके होते। ये बहुत बड़ा मुद्दा है, वो बोल नहीं सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट से उनको फटकार मिल चुकी है। फ्रांस गवर्नमेंट ने जब उनको बोल दिया कि आप अपनी जो आपके यहाँ पे लीडरशिप है आप उनमें आपस में डिस्कस करके इसको अपने देश में बता सकते हैं, ये तब भी नहीं बताते हैं। तो मेरा मानना है राफेल मुद्दा इस देश का बहुत बड़ा मुद्दा है। अट्ठावन हज़ार साठ हज़ार करोड़ का कम से कम ये घोटाला है, जिसमें रिलायंस को अकेले तीस हज़ार करोड़ रुपए रिलायंस की जेब में डायरेक्ट मोदी जी ने डाले हैं।
आ, सुप्रीम कोर्ट ने भी आ, मोदी सरकार से इस पर रिपोर्ट मांगी थी और उनसे पूछा था कि पूरा खर्चा क्या आया है, तो अभी थोड़े दिनों पहले ही कल या परसों में वो रिपोर्ट उन्होंने दाखिल करी है। इस पर हम आपसे जानना चाहेंगे। पहले वो क्योंकि सरकार को भी मना कर रहे थे कि कह रहे थे गोपनीय है, सीक्रेट है ये।
देखिए, इनके जो मंत्रिमंडल में अगर आप देखेंगे, निर्मला सीतारमण जी रक्षा मंत्री हैं, उनकी स्टेटमेंट कुछ और आती है। वित्त मंत्री जी इसमें अपनी स्टेटमेंट कुछ और देते हैं। मोदी जी ने तो आज तक सामने आके मन की बात करने वो हर महीने आते हैं, लेकिन पिछले कितने महीनों से बिल्कुल ज़मीनी स्तर पर कांग्रेस इस मुद्दे को उठा रही है, लेकिन मोदी जी ने इसमें एक शब्द नहीं बोला है।
जी।
ये बहुत बड़ा घोटाला है। आने वाले समय में आपको पता लगेगा कि जो आप मोदी जी को बोलते हैं कि भ्रष्टाचार पे मोदी जी भ्रष्टाचार मुक्त इस देश को बनाना चाहते हैं, सबसे बड़ा घोटाला आने वाले समय में देश के सामने आने वाला है। उसका कोई कांग्रेस कोई राजनीतिक लाभ नहीं लेना चाहती है। ये देश हित के लिए सुरक्षा से जुड़ा हुआ मुद्दा था, इसलिए कांग्रेस ने इसको उठाया।
जी। रोहताश जी, हम आपसे अब ये जानना चाहेंगे, अभी सरदार पटेल की जो मूर्ति स्टैचू ऑफ यूनिटी का जो उद्घाटन हुआ था उसमें काफ़ी पैसे खर्च हुए, तो हम जानना चाहेंगे आपसे क्या ये पैसा कहीं ना कहीं किसी बेरोजगार को जो मोदी जी ने बोला था हम रोजगार देंगे उस पर उन कार्यों पर खर्च नहीं करना चाहिए था?
देखिए, जहाँ तक सरदार पटेल जी का सवाल है, सरदार पटेल जी इस देश की बहुत बड़ी शख्सियत रही है और मैं तो ये कहता हूँ कि बीजेपी के पास अपनी कोई विरासत है ही नहीं।
जी। जी।
पटेल जी कौन थे? वो भी कांग्रेसी थे। आज इन्होंने पटेल जी को जो करके इन्होंने मूर्ति बनाई, उसके लिए मेरा मानना था कि तीन हज़ार करोड़ रुपए जो इन्होंने इस पर लगा दिए, इसकी बजाय वो कोई यूनिवर्सिटी, कोई हॉस्पिटल्स अगर बनाते वो ज़्यादा फ़ायदा होता। आज लगभग बारह लाख रुपए पर डे इसका खर्चा है। कैसे ये लोग कवर करेंगे? अगर आप बोलेंगे इनसे तो इसको इसको कुछ और दिशा में लेके जाएंगे, क्योंकि मुद्दे से भटकाना ये बीजेपी का शुरू से बहुत बड़ा मुद्दा रहा है।
आज जो स्टैचू ऑफ यूनिटी है, कई सूत्रों के हवाले से खबर आई कि जो इसमें बनने में उन्होंने चाइना की भी मदद लिया है, इस पर हम आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए, चाइना का बहिष्कार करो, चाइना के खिलाफ हैं, सारी चीज़ें करते आए हैं, शोर मचाते हैं, लेकिन सबसे बड़ा फ़ायदा चाइना को दे दिया।
जी। जी।
तीन हज़ार करोड़ की जो मूर्ति पटेल जी की बनी है, उसमें पूरी चाइना गवर्नमेंट जब सारा जो इंफ्रा का काम है तो सारा चाइना ने किया है, तो डायरेक्ट फ़ायदा किसको हुआ? चाइना को हुआ ना। और आप कहाँ आप चाइना के खिलाफ बात करते हैं?
जी, तो इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
मेरा मानना है वो चाहे चाइना हो चाहे वो पाकिस्तान हो, मोदी जी सिर्फ इस देश को बरगला रहे हैं। आप पाकिस्तान के मुद्दे पे अगर बात करें, इस देश में जब मोदी जी की 2014 में गवर्नमेंट बनी थी, पाकिस्तान को गाली देते देते ये लोग सरकार बनाने के करीब आए। सबसे पहले नवाज शरीफ जी को राष्ट्रपति भवन पे अपनी शपथ ग्रहण समारोह में बुलाने वाले कौन थे? नरेंद्र मोदी जी थे। बगैर बुलाए कराची में उतरे, उनकी माताजी के लिए शॉल लेके गए, उसके कुछ दिन बाद पठानकोट हो गया। तो पठानकोट में भी आईएसआई को कभी आप ये आपने आज तक ऐसा देखा है कि चोर को बुला के आप चोरी की इंक्वायरी कराएं? इन्होंने आईएसआई को पठानकोट में बुला के पूरी इंक्वायरी की। कुछ घंटे बाद आईएसआई वापस जाती है, वहाँ जाके अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है और वो अपनी उनको सरकार को क्लीन चिट देती है। तो इससे बड़ा तमाचा और क्या होगा कि आप आईएसआई को बुला रहे हैं इंक्वायरी करवाने के लिए जिन्होंने पठानकोट पर हमला किया। तो इनकी तो विदेश नीति हो, पाकिस्तान के प्रति हो, चाइना के प्रति हो, सब कुछ फेलियर है government. Modi ji government complete failure है। ये आने वाले लोकसभा चुनाव आने वाले हैं, पता लगेगा।
जी। रोहताश जी, बीजेपी का दावा है कि उनको रोकने के लिए महागठबंधन जो है वो फेल होगा 2019 के चुनाव में, इस पर हम आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए, जहाँ तक महागठबंधन की बात है, 2019 के चुनाव मार्च में वो सामने आएगा। उससे पहले का जो ट्रेलर है वो अभी चार स्टेटों में चुनाव है, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में। आप देखिए, चारों जगह कांग्रेस की गवर्नमेंट बनने वाली है। आप खुद मीडिया से आप जाते हैं, लोगों के बीच में जाते हैं, सर्वे करते हैं, पता लगता है। तो लोकसभा चुनाव तक तो अभी समय है, छः महीने बाद आपको कुछ और इस देश की दिशा दिखेगी। अभी तो आप स्टेट के जो चुनाव होने हैं उनमें आपके सामने सारी चीज़ें आने वाली हैं।
जी। एस सी एस टी मुद्दे पर बीजेपी का क्या आपको क्या लगता है क्या आपकी क्या राय है एस सी एस टी मुद्दे पर पहले तो?
देखिए एस सी एस टी मुद्दे के बारे में जहाँ तक सवाल है, इस एक्ट को ऑलरेडी कांग्रेस ला चुकी थी।
जी। जी।
इस पर पहले भी इस देश में एस सी एक्ट पे कई बार चर्चा हुई है, लेकिन कांग्रेस एस सी एक्ट हो, ओबीसी हो, जनरल कैटेगरी हो, सबको मुद्दे से भटकाना चाहती है। जो कुछ पुराने मुद्दे हैं, पुराने एक्ट हैं, उनको छेड़खानी करती रहेगी। इसी तरीके से मुझे नहीं लगता कि ना तो इनसे एस सी खुश हैं, ना जनरल कैटेगरी, ना माइनॉरिटी, कोई आज देश की जनता इनसे खुश नहीं।
तो क्या लगता है ये कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए नुकसान है?
नुकसान होगा, बिल्कुल होगा। देखिए मोदी जी इस देश में कैसा माहौल बना रहे हैं, मैं आपको क्लियर करूं कि जैसे इस देश में 2014 से पहले कुछ हुआ ही नहीं था। इनको इनकी जानकारी के लिए बताऊं, कंप्यूटर क्रांति 2014 से पहले इस देश में आ चुकी थी। न्यूक्लियर पावर ये देश 2014 से पहले बन चुका था। ये पाकिस्तान के दो फाड़ करके बांग्लादेश इंदिरा गांधी जी ने 2014 से पहले बना लिया था। तो मोदी जी बार बार ऐसा क्यों करते हैं कि भाई 2014 से पहले इस देश के किसान ने, इस देश के सैनिक ने, इस देश की पार्टियों ने, किसी ने कुछ नहीं किया, जो हुआ वो 2014 के बाद हुआ। तो ये भ्रम धीरे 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 लोगों का निकलने जा रहा है और ये 2016 के चुनाव में, 19 के चुनाव में पता लगेगा बीजेपी को जरूर।
रोहताश जी, अभी पांच राज्यों में चुनाव होने वाले हैं और बीजेपी ने राजस्थान में अपने उम्मीदवारों की जो लिस्ट है वो जारी कर दी है। 131 उम्मीदवार उन्होंने दिया है, लेकिन उसमें एक भी मुस्लिम समुदाय का नहीं है। तो इस पर हम आपसे जानना चाहेंगे ये किस तरह की राजनीति वो कर रहे हैं?
देखिए ऐसा तो वो शुरू से करते आए हैं। आप उत्तर पर, उत्तर प्रदेश से उठा के देख लीजिए या कहीं और से उठा, वो पर्टिकुलर किसी ना किसी कास्ट को टारगेट करके करते हैं। कांग्रेस कभी ऐसी राजनीति नहीं करती। ज़मीन से जुड़ा हुआ जो कार्यकर्ता है वो किसी भी कास्ट का हो, कांग्रेस उसको मौका देती है। ये लोग तो शुरू से ऐसा करते हैं, किसी ना किसी मुद्दे पे जात वात पे लोगों को भटकाते हैं। ये इनका शुरू से टारगेट है, वो हिंदू हो मुस्लिम हो ऐसा कुछ नहीं है। अभी राजस्थान में आप देखेंगे इनके दौसा से जो सांसद हैं मीना जी, कल ही उन्होंने कांग्रेस ज्वाइन की है। राजस्थान और कुछ जो और बाकी राज्य हैं इन्हों में होड़ लगी है कांग्रेस ज्वाइन करने की। तो अभी तो समझ ये नहीं आ रहा है कि लोग बीजेपी को छोड़ छोड़ के कांग्रेस में आ रहे हैं। अभी कुछ समय दिसंबर में जो रिजल्ट आ जाएगा इन चारों स्टेटों का, उसके बाद आप खुद देखेंगे कि किस तरीके की देश में कांग्रेस लहर आने वाली है।
तो आपको क्या लगता है कौन से सरकार का सुपड़ा साफ होगा और कौन से सरकार आएगी?
नहीं, कांग्रेस सरकार आएगी। अगर आप लोकसभा की बात करते हैं तो आने वाले समय में देश में कांग्रेस सरकार आनी है। नोटबंदी से लेके जीएसटी, नोटबंदी,
तो आपको क्या लगता है कि नोटबंदी जो था, मैं आपको बीच में रोक रहा हूँ, नोटबंदी जो था क्या वो फ्लॉप शो था?
हंड्रेड परसेंट। आप आरबीआई की जितनी भी आपकी जो रिपोर्ट्स आई हैं पीछे, आप उनको उठा के देख लीजिए। जिस तरीके से इन्होंने अचानक नोटबंदी देश में की, देश देश में जिस तरीके का अफरा तफरी का माहौल था, एटीएम में नोट फिट नहीं कर सकते, इन्होंने नोट बना दिए एटीएम मशीनों पे लोग बाद में जा रहे हैं। तो नोटबंदी तो एक तरीके से बीजेपी का बहुत बड़ा ये भी एक घोटाला है।
फेलियर तो आप इसको कहिए कि कंप्लीट फेलियर है, लेकिन ये घोटाला है। इसमें इन्होंने अपने लोगों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए अचानक एक रात मोदी जी आते हैं, अपनी हिटलरशाही दिखाते हैं कि सब लोग, लेकिन देशभक्ति के नाम पे लोगों को बरगला रहे हैं, मेरा मानना यह है।
क्योंकि उनका कहना था कि जो नोटबंदी से काला धन वापस आएगा वो देश के हित के लिए काम आएगा, तो इस पर हम आपसे जानना चाहेंगे। उन्होंने कहा था कि स्विट्जरलैंड से भी जो स्विस बैंक में नेताओं के या जिसके भी पैसे काला धन जमा है, किसी का भी हम कह सकते हैं काला धन जमा है, वो वापस इंडिया में लाएंगे। इस पर हम आपसे जानना चाहेंगे कि आपको क्या लगता है वो वापस आया है धन?
आपके सामने ब्लैक मनी पे जितनी बात 2014 में इन्होंने उठाई थी काले धन को लेके, पंद्रह लाख रुपए हर आदमी के अकाउंट में आएंगे।
जी।
आप किसी एक एक व्यक्ति के नाम पे अब मुझे पता जन जनधन अकाउंट के नाम पे भी लोगों का पैसा डलवा लिया।
जनधन अकाउंट खुलवाया था उन्होंने। जी।
आज आप पैसे निकालने जाते हैं तो आपका चार्ज लगता है, डालने जाते हैं तो आपसे पूछा जाता है। तो मेरे को समझ नहीं आया, इन्होंने तो ब्लैक मनी को वाइट कर दिया।
जी।
एक एक जो माता बहनें हमारे कुछ पैसे जोड़ के घर में रखती हैं, इस देश की अर्थव्यवस्था जो है आप देख लीजिए, ऐसा नहीं है कि जो भी ब्लैक मनी है वो सारी की सारी, कोई ऐसा तो नहीं है ब्लैक मनी और चोरी बजा रही है। कोई छोटा दुकानदार हो, कोई माता बहनें हो, घर में थोड़ा बहुत पैसे बचा के, यार सेविंग के लिए हमारा एक कल्चर है, माता बहनें भी अपने घरों में सेविंग के लिए थोड़ा बहुत बचा के रखती हैं। क्या आप उसे ब्लैक मनी मानेंगे? क्या आप मानेंगे कि उन्होंने वो चोरी करके पैसा कमाया? इन्होंने वो सारा पैसा बैंकों में डलवा लिया। आज लोग अगर अपनी ट्रांजेक्शन करने जाते हैं तो ये चार्ज लगाते हैं, निकालने जाते हैं तो चार्ज लगाते हैं। समझ नहीं आती मोदी जी की अर्थव्यवस्था चलाने की जो नीति थी, ये किससे सलाह करके इन्होंने की, कैसे की, ये कंप्लीट फेलियर है।
जी रोहताश जी, बीजेपी की जो नाम बदलो नीति है, इस पर हम आपसे जानना चाहेंगे। वो धीरे धीरे करके हर राज्य का नाम बदल रहे हैं और इस पर हम आपकी राय जानना चाहेंगे।
देखिए, अभी पीछे भी उन्होंने उत्तर प्रदेश से शुरुआत की नाम बदलने की।
जी।
मैं नाम बदलने के बारे में क्या कहूँ, नाम बदलने से कहीं ज़्यादा ज़रूरी आज इस देश के युवा को रोज़गार चाहिए।
जी।
दो करोड़ रोज़गार देने की बात मोदी जी ने की थी, आप बताइए कितने रोज़गार दिए। इस देश में फ्लाईओवर बनने चाहिए, हाईवेज बनने चाहिए, आप उन पर बात नहीं करेंगे। जब भी आप अगर इनसे इनके बारे में कोई क्वेश्चन करते हैं तो सीधा सीधा आपको पाकिस्तान भेजने की बात की जाएगी, आपको हिंदू मुस्लिम में लड़वाया जाएगा। कभी भी मुद्दे से जुड़े हुए जो भी पर्सनल कोई भी विकास से बातें हैं वो ये लोग नहीं करेंगे, आपको मुद्दे से भटकाने की कोशिश करेंगे।
हम आपसे ये जानना चाहेंगे, राम मंदिर का जो आजकल मुद्दा चल रहा है, आपसे तो हम पहले ये जानना चाहेंगे क्या राम मंदिर बनेगा या नहीं बनेगा?
देखिए, राम मंदिर का जो मुद्दा है अभी वो कोर्ट में विचाराधीन है, सुप्रीम कोर्ट में।
जी। जी।
मेरी नज़र में वो राजनीतिक मुद्दा नहीं है।
जी।
कांग्रेस के लिए कभी भी राम मंदिर राजनीतिक मुद्दा नहीं था, आस्था का मुद्दा है।
जी।
हम भगवान राम को मानते हैं। ये हमें बीजेपी से नहीं सीखना है कि हम किसकी पूजा करें किसकी ना करें। भगवान राम हमारे लिए आस्था का केंद्र थे और हैं और रहेंगे। हैं ले राम मंदिर वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला होगा पूरा देश उसको मानेगा, मेरा ये मानना है।
तो राम मंदिर वहां पे बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए, हम आपसे ये जानना चाहेंगे। जी।
कॉन्स्टिट्यूशनल मामला है। लेकिन इनसे आप पूछेंगे तो ये कहते हैं कि बनना चाहिए, और जब हम कहते हैं कि आप बनाइए, स्वागत है आपका, आप बनाइए, तो ये कहते हैं कि मामला सुप्रीम कोर्ट में है।
जी।
अगर सुप्रीम कोर्ट में है तो आप इसको फिर राजनीतिक मुद्दा क्यों बना रहे हैं? रामलला 91 से लेके आज तक इसको ये राम मंदिर का मुद्दा बनाते हैं, हर बार राम के नाम पे वोट मांगते। कांग्रेस ने कभी धर्म की राजनीति नहीं करी, कांग्रेस ने कभी भी आ, राम के नाम पे वोट नहीं मांगी। कांग्रेस का इतिहास रहा है, काम करेंगे और उसके विकास के नाम पे वोट मांगेंगे। ये लोगों को सिर्फ भटकाने का काम करते हैं।
जी रोहताश जी, अब 2019 के चुनाव आने वाले हैं, इस पर हम आपसे जानना चाहेंगे कांग्रेस की क्या रणनीति रहेगी?
2019 के चुनाव में कांग्रेस पूरी ताकत से चुनाव लड़ेगी। जो कुछ गलतियां अगर कभी हमसे हुई होंगी उनमें हमने सुधार किया है। आदरणीय राहुल जी जब से हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष बने हैं, आप देखेंगे प्रत्येक स्टेट में हमारे हर स्तर पर हर डिपार्टमेंट, मैं ओबीसी डिपार्टमेंट से आता हूँ, एससी डिपार्टमेंट हो, ओबीसी डिपार्टमेंट हो, माइनॉरिटी डिपार्टमेंट, हर डिपार्टमेंट को हम जमीनी स्तर पर ले जाके काम कर रहे हैं। 2019 में 100% कांग्रेस की गवर्नमेंट बनेगी। और जहाँ तक ये सवाल करते हैं कि महागठबंधन की बात कांग्रेस करती है, तो हम तो सबको साथ लेके चलने की बात करते हैं। क्या मोदी जी अकेले पूरे देश में अकेले चुनाव लड़ रहे हैं? अगर आप पार्टियों की बात करेंगे तो कम से कम 35 से 40 पार्टियां मोदी जी के गठबंधन में हैं, लेकिन वो कभी मोदी जी वर्सेस पूरा देश या कांग्रेस, मेरा मानना है आने वाले समय में मोदी जी वर्सेस आम आदमी होने वाला है इस देश में।
रोहताश जी, हम आपसे ये जानना चाहेंगे राम मंदिर के मुद्दे पर लेकर क्या बीजेपी बैकफुट पर है?
हंड्रेड परसेंट। आप ये समझ लीजिए, इन्होंने 2014 से पहले भी राम मंदिर का मुद्दा बार बार ये राजनीतिक मुद्दा बना के इसको उठाते रहे हैं।
जी।
300 से ऊपर लगभग इनकी सीटें आ गई, कांग्रेस ये अध्यादेश ला सकते थे, लेकिन ये नहीं लाएंगे। मैं फिर आपको बता रहा हूँ, आम पब्लिक को सिर्फ बरगला रहे हैं राम मंदिर के नाम पर। ये राम का मंदिर भी नहीं बनाएंगे, ये ना हिंदू के हैं ना मुसलमान के हैं, इनको सिर्फ राजनीति से मतलब है बस।
तो आपसे अब हम आपसे ये जानना चाहेंगे 2019 के जो चुनाव हैं, कौन सी सरकार आएगी भारी बहुमत से और किस सरकार का सुपड़ा साफ होगा?
देखिए, 2004 की अगर मैं बात करूं, आदरणीय अटल जी की सरकार होती थी, इंडिया शाइनिंग की बात ये लोग करते थे, कोई नहीं कहता था कि बीजेपी की जो गवर्नमेंट है वो हटने वाली है, लेकिन ये देश की जनता बहुत समझदार है और ये जो भी फैसला लेती है वो शांत रह के लेती है।
जी।
पब्लिक कभी बोलती नहीं है, वो लोकतंत्र में कभी भी पब्लिक अपनी वोट के हिसाब से जवाब देती है। 2019 के चुनाव में भी वही मोदी जी के साथ होने वाला है, 2004 में जो अटल जी के साथ हुआ था। सिर्फ ये लोग शोर, झूठ, जुमलेबाजी करते रहेंगे तो 2019 में 100% पब्लिक इनको जवाब देगी। लोकतंत्र में पब्लिक सबसे मजबूत होती है, ये आने वाले 2019 में इनको पता लगेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया रोहताश जी हमारे साथ जुड़ने के लिए।
Thank you.
तो ये थे हमारे साथ रोहताश बसोया जी, national coordinator AICC OBC department. काफ़ी मुद्दों पर आज इनसे बात हुई। जो अहम मुद्दा रहा वो था राफेल राफेल का जो घोटाला हुआ था। इनका साफ कहना है कि जो राफेल घोटाला है वो सीधे तौर पे बहुत बड़ा एक देश को उसने नुकसान नुकसान पहुंचाया और एक वो बहुत बड़ा घोटाला है। साथ ही इन्होंने ये कहा जो बीजेपी सरकार बार बार बनती है, राम मंदिर का वो मुद्दा उठा के सरकार आती है, लेकिन अब जो भारत की जो जनता है वो बीजेपी सरकार को वोट नहीं देगी। और जो 2019 के जो चुनाव आने वाले हैं उसमें कांग्रेस जो सरकार है वो भारी बहुमत से जीत के एक ऐतिहासिक जीत अपना नाम जो है हासिल करेगी। कैमरामैन जगदीश उप्रेती के साथ मैं उज्जवल कुमार, UBB NEWS, कृष्णा मेनन मार्ग।